वैसे IPL का जो सबसे बदनसीब खिलाड़ी है वो है विराट कोहली, मगर IPL के इतिहास का सबसे बदनसीब खिलाड़ी राहुल त्रिपाठी हैं। बताया जाता है कि वो तीनों टीम के लिए खेल चुके हैं फाइनल, लेकिन कोई भी खिताब वो नहीं जीत पाए। IPL के इतिहास का सबसे बदनसीब खिलाड़ी अगर कोई है वो है राहुल त्रिपाठी, जो एक नहीं बल्कि तीन टीमों के लिए फाइनल खेल चुके हैं, लेकिन एक बार भी ट्रॉफी को हाथ में नहीं उठा पाए हैं। IPL के इतिहास में सबसे बदनसीब खिलाड़ी विराट कोहली हैं। वो सत्रह साल तक जो है IPL खेले हैं और वो एक बार भी खिताब नहीं जीत पाए हैं। यहाँ तक कि तीन बार उन्होंने IPL का फाइनल भी खेला, लेकिन एक बार भी ट्रॉफी उनके हाथ नहीं लगी। अगर आप उनको ही सबसे बदनसीब खिलाड़ी समझ रहे हैं तो ये आप एक तरह से गलत सोच रहे हैं, क्योंकि उनसे भी ज्यादा बदनसीब खिलाड़ी वो है राहुल त्रिपाठी, क्योंकि राहुल त्रिपाठी ने इससे पहले कभी भी IPL फाइनल नहीं जीता था। वे दो बार फाइनल खेल चुके हैं, लेकिन उनकी टीम कभी भी जीत नहीं पाई। ऐसा ही इस बार भी हुआ और इससे एक बार और साबित हो गया कि राहुल त्रिपाठी का नसीब खराब है। राहुल त्रिपाठी ने साल 2021 में केकेआर के लिए फाइनल खेला था और उसमें उनकी टीम को हार मिली थी। और इससे पहले साल 2017 में वो राइजिंग पुणे सुपर जायंट के साथ IPL फाइनल खेले थे और इस मैच में भी टीम को हार मिली थी। सो इस तरह से हम देख सकते हैं कि राहुल त्रिपाठी एकमात्र ऐसे खिलाड़ी हैं IPL के इतिहास के जिन्होंने तीनों टीमों के लिए फाइनल खेला और तीनों टीमों को हार मिली। वहीं विराट कोहली ने एक टीम और मोहित शर्मा ने दो टीमों के लिए IPL फाइनल खेला है और राहुल त्रिपाठी तीनों फाइनल्स में फ्लॉप रहे हैं।